राजस्थान के मुख्यमंत्री को लेकर अभी भी सस्पेंस बरकरार है एक और गहलोट समर्थक अशोग गहलोट को सीयम पद पर बने रहने देने की मांग कर रहे हैं तो दूसरी और पाइलट समर्थक जोर शोर से सचिन पाइलट को मुख्यमंत्री बनाने की पैर भी कर रहे ह इस बार पाइलेट समर्थकों ने कॉंग्रेस मुख्याले के बाहर सचिन पाइलेट को कॉंग्रेस अध्यक्ष बनाने की मांग कर डाले। कॉंग्रेस अध्यक्ष पद के नामांकन के लिए शुक्रवार को आखिरी तारीक है मलिका अर्जुन खडगे और शशी धरूर ने नामांकन दाखिल किया। इस दोरान बड़ी संख्या में नेताओं और समर्थकों की भीड लगी रही। ऐसे में पाइलट समर्थक भी दिल्ली कॉंग्रेस मुख्याले पहुँचे जैसे ही मुख्यमंत्री अश्योगहलोत नजर आए समर्थकों ने जम कर सचिन पाइलट के नाम की नारेवाजी की। पारे में पता है। एक पाइलट समर्थक का कहना है कि हम मांग करते हैं कि ऐसे नेता को पार्टे अध्यक्ष बनाया चाहिए। गरतलब है कि राजिस्थान में मचे सियासी घमसान के बाद सचिन पाइलट ने गुरुवार को सोनिया गांधी से मुलाकात की थी। इसके बाद जब पाइलट दस जनपत से निकले तो उनके चेहरे पर मुस्कान थी। कई दिनों से चुपी साधर सचिन पाइलट ने मीडिया से बाचीत की इस दोरान उन्होंने अगले सियम को लेकर जवाब नहीं दिया लेकिन कहा कि हमारी पहली प्राथमिकतार राजिस्थान है। उन्होंने कहा कि राजिस्थान में जो भी घटनकरम हुआ उस पर पार्टे अध्धक्ष सोन्या गांधी और अन नेताओं से विस्तार से बात के मेरी भावनाएं और मेरा फीड़बैक उन्हें दे दिया है। हलंकि कौन-कौन मुकाबले में अंत तक रहेगा इसका फैसला नामवापसी की अंतिमतिती आठ अक्टूबर को होगा। उमीदवारों की अंतिम सूची आठ अक्टूबर को शाम पांच बिजे प्रकाशित की जाएगी। इसके बाद अगर जरूरत पड़ी तो मतदान 17 अक्टूबर को खराये जाएगा। इसके बाद मतों की गिनती 19 अक्टूबर को होगी और उसी दिन परणाम घोशित किये जाएगे। अधिक्षपद के चुनाब में प्रदेश कॉंग्रेस कमेठियों के 9000 से अधिक प्रतिनिधी मतदान करने वाले हैं। वीडियो डेस्क अमरुजाला.ड़कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।